कि एक रिटी है क्रामा सेंटर है और जिला स्पिताल मेहिल और जिला स्पाल पीदेश नहीं है उसका कि सीटीवी क्यामरे से सारे विडियो क्या है माने मुख्यमंत्री जी की वीडियो कांफरेंसिंग हुई थी जिसमें उनके दोरा आदेश दिये गए थे कि सभी कोविड अस्पतालों में सीसी टीवी कैमरा लगाया जाएं पायब हम उन्हें कंट्रोल रूम से उसको जोड़ा जाए तो इसी के तरच पर हम लोग जनपत हमारी जितने कोविड अस्पताल है तो सरकारी हम लोगों ने शुरुआथ जो है cctv cameras लगा दिये गए हैं और various locations पे और इनकी जो है हम लोग direct live coverage जो है control room के माध्यम से हम लोग watch करते रहते हैं इसमें दो तीन issues हैं एक तो हमारे doctors का भ्रह्मन, doctors और nurses के भ्रह्मन को लेके समस्य आ रही थी कि इनके द्वारा भ्रह्मन किया जा रहा है कि नहीं तो अब इससे live monitoring से इस चीज़ पर एक समीक्षा की जा सकती है second point है attendance के लिए विवस्था वी सी में यह भी कहा गया था कि attendance के लिए proper विवस्था की जाए तो हम लोगोंने पानी की विवस्था है, सचाले की विवस्था है, खानपान की विवस्था है, यह सब समिशित कराई है तो atleast इस से जो है हमारा control room के मादियम से इसकी भी monitoring हो जाती है किसी भी तरह का ये प्राव्लम आती है कि मान लिजे पेशेंट को कोई तकलीफ हो रही है तो हम लोग कंट्रोल रूम के माधियम से जो नोडल आफिसर हैं उस हॉस्पिटल के उसको भी कम्मिनिकेट कर सकते हैं तो ये सब जो है बेसिकली ट्रांसपरेंसी और बेटर मैंने हॉस्पिटल मैंनेजमेंट के लिए किया जा रहा है कि में इसयू है कि मॉनेटरिंग का है और वहाँ पर जैसे डॉक्टर्स हैं कंप्लेंट साथी थी कि दवाई समय से नहीं मिल रही है या खाना जो है वो समय से नहीं मिलता है तो एकलिस्ट ये सब चीजें जो है आप यहाँ पर visibly देख सकते हैं जो हमारे wards हैं आप देख रहे हैं अभी तो wards बहुत सारे खाली है just because हमारा occupancy बहुत कम है अगर हम जला महिला अस्पताल देखें तो महिला स्पताल में अभी 28 बेड हैं, टोटल 102 बेड में से 28 बेड भरे हुए हैं, तो अक्टुपेंसी अभी है नहीं यहाँ पे, लग यह है कि जब अक्टुपेंसी रहती है तो फिर आप सो दिख सकता है कि उनको क्या खाना दिया जा रहा है, या किसने वक्त दिया जा रह बिसिकली हम लोग की वैवस्था के साथ साथ यह उत्तरपदेशासन की वैवस्था है, उत्तरपदेशासन का एक पोझाल है, इसमें DG Health Services का है यह पोझाल, उसमें कोई भी विक्ती जा कर देख सकता है कि जनपत जानपूर में कितने बैड भरे हुए हैं, कितने बैड खाली है किस अस्पताल में कितने बैद हैं पूरी जानकरी ले सकता है हमारे 12 प्राइवेट अस्पताल है चार सरकारी अस्पताल जो अभी टोटल 16 हैं उस हब सब्सक्ताल में कहा कहाber बैड क्योपक्द recur samma करेONEY इस सब उसमें शो करेगा और हम लोग हर दिन जो है दो usma everytime करते पर तब देखना वह द्हुतर हो सकती है कि तो इस समस्या का का इसमें से निदान हुआ है कल दो कि लग टॉड nggak अब नृ ROB kn KASK कंम हुए हैं अगर आप इछले 500 За स्य गरी लाप संप्धार की केसिसा आ रहे हैं। अμαरे कशे जो हे diff ए-ठी कर दरू ह है जो कि पहले 1200 1200 सारे 300 केसिदा रहे थे तो लॉकडाउन को प्रभावी rheम रूप से जो कुछ वस से केसिस की में कमी आई है और आगे क्योंकि आपको पता था आखि अभी कल ईद का तेवहार था तो तेवहार के मद्दे नज़र रखते हुए भी हम लोग को इसमें लोगों के द्वारा जो है वो कुछ-कुछ मतलब वेवसाय जो है उसमें किया गया है तो उसमें भी थोड़ तक हमारा लोगडाउन लगाए उसी का ही पालन किया जाएगा तो उसमें 6-11 तक टाइमिंग है जिसमें वो पुला रहेगा तो उसी को हम लोग मतलब इंफोर्स करा रहे हैं